पून तो हमें क्या करना है हमें Usually जब भी आपको instruction देना specially hyperactive बच्चे को आपको उसके पास जाना है आपको उसका attention लेना है आपको उसका नाम बुलाना है और फिर ही instruction देना है यह कब तक जब तक उसका brain ही सारी चीज़े सीख नहीं रहता उसके बाद इसकी ज़रूरत कम पढ़ने लगती है और तब तक you have to do this उसके बाद instructions भी हो सके उतने छोटे हो और कम हो वैसे दिना gradually बड़े instructions के पास हमको जाना है और जब भी आप instructions भी दोगे हो सके तो उस बच्चे का नाम लो पहले ताकि उसका ध्यान आपके पास यह सारी छोटी छोटी चीज़े हैं जो हमको बच्चों से इंटराक्ट करते वाग हमको ध्यान देनी है